सद्गुरु श्री ब्रह्म्ह चैतन्य महाराज गुन दवलेकर इनका प्रवचन बारह जुलाई सद्गुरु जैसा कहें वैसा बरताव करें शुद्ध भावना यानि बदले में न लेने की या फल की आशा छोडने की इच्छा भक्ती भी ऐसी निर्पेक्ष होनी चाहिए ऐसा नहीं होता कि देवालाय बनवाए भगवान का पूजन अर्चन किया तो भक्ती निर्पेक्ष हो गई ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भगवान की सेवा करते हुए जब करते हुए कुछ प्राप्त हो तुम सब लोग भजन पूजन जरूर करते हो लेकिन ये सब ऐसा हो गया है जैसे शास्त्र में बरतन कहां रखें आचमनी तामरपात्र कहां रखें ये सब जो लिखा होता है वैसा आदमी मुह से कहता जाता है और करता जाता है क्योंकि वैसा करने से पूजा करना सरल होता है हम भगवान की सेवा करते हैं लेकिन वो केवल इसलिए कि वो हमारे घर की प्रथा है इसलिए नहीं कि भगवान हमें प्रिय है एक लड़का था उसे अपने पिताजी के पत्र आया करते थे वो पत्र पढ़ता और पूजा घर में रख देता, दूसरा पत्र आता तो उसे फढ़ता और फिर पिछला पत्र अलग कर देता, एक बार उसके पिताजी ने 25 रुपए मंगवाए, लड़के ने पत्र पढ़ा और सदा के अनुसार पूजा घर में रख दिया, फिर कुछ दिन बाद पिताजी की ओर से एक सज्जन आ हो, देखिए, बस वही करना रह गया, तो ऐसा हमारा भी होता है, हम कृति करते हैं, पूज्य भाव आदी रखते हैं, किन्तु सद्गुरु का कहां मात्र मानते नहीं है, इसलिए हमारे सदकर्म, हमारा एहंकार, कम करने का कारण नहीं बनते, उल्टे हमारा एहं भाव भाने में साहयक होते हैं, अतर सद्गुरु का बताया हुआ साधन ही, हम प्रामानिक्ता के साथ संशय रहित होकर करें, इसके लिए व्यवहार चोड़ने की आवश्यक्ता नहीं, हम व्यवहार को ना चोड़े, किन्तु व्यवहार में उलजना भी नहीं चाहिए, युद्ध में सार्थी के हाथ में सब कुछ होता है, वो लगाम हाथ में लिए सावधानी के साथ खड़ा रहता है, और जहां उचित समझता है, वहां ले जाकर रत को खड़ा करता है, युद्ध में लड़ने वाले का काम केवल बान अचुक दिशा में अथ्वा व्यक्ति पर छोड़ होता है, ये ध्यान में रखें कि जिसने संसार से किसी प्रकार की इच्छा नहीं रखी है, उसका तेज, उसका प्रभाव सब को मानना ही पड़ेगा, रुपया उठाने पर दोनों बाजुएं एक साथ अपने हाथ में आती है, उसी प्रकार हम जब ग्रहस्ति शुरू करते ह तब हमें परमार्थ की आवश्रक्ता होगी ही, परमार्थ में भगवान की ज़रूरत होती ही है, ये भगवान की ज़रूरत सद्गुरू हमें उसका नाम देकर पूर्ण करते हैं, हमें ये नाम श्रद्धा और अखंडता से लेना चाहिए, इस प्रकार हम निरंतर नामस्मर करते रहें तो परमार्थ सत्ता है। भगवान के लिए हम में पैदा हुई इच्छा कुछ मात्रा में पूर्ण होती है। ग्रहस्थी में समाधान होता है और जन्म सार्थक होता है। गुरु के प्रते विश्वास रखकर लगन और प्रेम से नामस्मरण करें। करते विश्वास रखकर लगन प्रेम से नामस्मरण करें।